हलो फ्रेंड स्वागत है आप सब करें स्पीज बाई संध्या में आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही टेस्ट और हेल्दी शहद में लिप्टे हुए फ्रूट चार्ट अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर दें बैल आइक हम आज की अपने रेस्पी एक पैन ले लिया है गैस अभी मैंने ओन नहीं किया है वन फोट कप शहद वन फोट कप पानी गैस ओन करेंगे शहद और पानी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे एक उबालाने देंगे शहद और पानी में उबालाने लग गया है टू पिंच दालचीनी पाउडर मिक्स कर लेंगे शहद और पानी वाले मिश्र को उतार के एक साइड में रख लेонगे ठंडा ओने देंगे पैन रखेंगे पैन को गरम होने देंगे पैन गरम हो चुका है दो सी तीन बरे चम्मच ऑल डाल लेंगे ऑल को इचे से गरम होने देंगे यहां पे मैंने एक पैकेट मैगी लिया है मैगी मसाला का पाउश हटा देंगे इसमें यूज नहीं है इसका मैगी को छोटे-छोटे टुकडों में तोड लेंगे ओल हमारा गरम हो चुका है मैगी डाल लेंगे गैस को मीडियम पे कर लेंगे मैगी को ब्राउन होने तक भूल लेंगे अच्छे से उलट पलट करते हुए ब्राउन कर लेंगे साइडों से ये टूटे हुए मैगी निकाल रही हूँ ये बिल्कुल ब्राउन हो चुका है तो ये जल जाएगा बाकी पीसों को थोड़ा सा और ब्राउन कर लेंगे जो वाइट वाइट दिख रहा है उसको लेट पलेट करते हुए मैगी अच्छे से भून चुका है गैस को आफ कर लेंगे मैगी को निकाल के दूसरे बर्तन में रख लेंगे यहाँ पर मैंने एक किलो तर्बुज लिया है मेलन बॉलर लिया है इससे बॉल्स निकाल लेंगे तर्बुज से पीसेज में भी कट कर सकते हैं बस देखने में अच्छा लगता है अगर बॉल्स की तरह निकाले तो ऐसे एक बर्तन में रखते जाएंगे सारे तर्बुज से इससे बॉल्स निकाल लेंगे तर्बुज से मैंने बॉल्स निकाल लिया है यह जो तर्बुज का देख रहे हैं पीस अंदर से साफ कर लेंगे ये मैं फ्रूट चार्ट सर्व करने के लिए टोकडी तयार कर रहे हूँ आप प्लेट में भी सर्व कर सकते हैं तरबूज के छिलके की टोकडी बनकर तयार है दो बनाना ले लिया है छिलका हटा लेंगे सारे फ्रूट्स एक ही बावल में रखते जाएंगे फ्रूट्स आप कोई साभी ले सकते हैं जो आपको पसंद हो वो एड़ कर सकते हैं एक सेव ले लिया है कट कर लेंगे बीच से बीच हटा देंगे सेव का सेव के पिसेज कर लेंगे बावल में डाल लेंगे एक खर्बूजा ले लिया है, हाफ यूज करूँगी इसमें खर्बूजे से भी बॉल्स निकाल सकते हैं या हम पीसेस भी कट कर सकते हैं जैसा पसंद आए एक कप काले अंगूर, एक कप हारा अंगूर, शहद, पानी और दालचीनी पाउडर का जो लिक्विट तैयार किया था वो ले लिया है फ्रूर्ट्स के उपर डाल लेंगे, फ्राई किया मैगी, मिक्स कर लेंगे सारी चीजों को हमारा फ्रूर्ट चाट बनके बिलकुल रेडिये बहुत ही टेस्ट और हिल्दी बना है, सर्फ कर लेते हैं उपर से एक चमस शहर डाल लेंगे फ्राई मैगी से उपर से थोड़ा सजा लेंगे बस हमारा टेस्टी और हिल्दी फ्रूट स्चार्ट बनके बिल्कुल रेडी है फ्रिज में रख देंगे कुछ दिर के लिए उसके बाद खाएं तो बहुत टेस्टी लगेगा आप भी इस तरीके से फ्रूट शार्ट जरूर तियार कीजिए फिर मिलते एक नए रेजबी के साथ थैंक्स पर वाचिंग मैं वीडियो